नमस्कार किसान भाईयों क्रिशीफाय मंडी अपडेट्स में आपका बहुत-बहुत स्वागत है चलिए जानते हैं कि आज याने की 11 सितंबर को राजिस्थान की कुछ चुनिंदा मंडियों में क्या रहे फसलों के दाम निवाई की मंडी में गेहू के दाम थे 1970 रुपए सरसू के दाम थे 8400 रुपए बीकानेल की मंडी में चने के दाम थे 5137 रुपए इसब गोल के दाम थे 12900 रुपए सरसू के दाम थे 7661 रुपए मैती के दाम थे 7070 रुपए गेहू के दाम थे 1985 रुपए भादरा की मंडी में लैसुन के दाम थे 4300 रुपए, प्यास के दाम थे 2000 रुपए, टमाटर के दाम थे 2000 रुपए, प्यास के दाम थे 1800 रुपए, टमाटर के दाम थे 1400 रुपए, गौर के दाम थे 6000 रुपए, मौं के दाम थे 6615 रुपए, कपास के दाम थे 6951 रुपए, चने सरसो कदाम थे 8,646 रुपए गेहों कदाम थे 1917 रुपए मंडावरी की मंडी में सरसो कदाम थे 8,400 रुपए गेहों कदाम थे 1886 रुपए जालोर की मंडी में गौर कदाम थे 5,000 रुपए मूं कदाम थे 3,000 रुपए धनिया कदाम थे 3,500 रुपए मक्य कदाम थे 2,000 रुप मैति के दाम थे 6800 रुपए, धनिया के दाम थे 2400 रुपए, उलत के दाम थे 6882 रुपए, चैने के दाम थे 4965 रुपए, सुयबीन के दाम थे 101001 रुपए, धनिया के दाम थे 7150 रुपए, गेहों के दाम थे 2126 रुपए, लेसन के दाम थे 8200 रुपए, सरसो के दाम थे 8100 कलोंजी के दाम थे 21,800 रुपए मैती के दाम थे 7,000 रुपए जोहर के दाम थे 25 रुपए गौर के दाम थे 6,405 रुपए उड़त के दाम थे 7,000 रुपए अलशी के दाम थे 8,551 रुपए सुयवीन के दाम थे 9,800 रुपए चैने के दाम थे 5,052 रुपए सरसो के दाम थे 8, 8,199 रुपए, धनिय के दाम थे 7,075 रुपए, गेहु के दाम थे 2,026 रुपए और लैसुन के दाम थे 7,550 रुपए सूरजगर की मंडी में सरसो के दाम थे 7700 रुपए बेगू की मंडी में गेहू के दाम थे 1980 रुपए राजसामंद की मंडी में टामाटर के दाम थे 1200 रुपए प्यास के दाम थे 2000 रुपए उदैपुर की मंडी में प्यास के दाम थे 1800 रुपए दुनी की मंडी में जुर के दाम थे बाइस सो पच्छत्तर रुप्य बाजरे के दाम थे 1590 गेवों के दाम थे 1824 रुपय और सर्सो के दाम थे 7850 रुपय और किसान भाईयों आज के राजिस्थान के मंडी अपडेट्स में बस इतना ही आज के लिए दीजिए अजाज़त कल फिर मिलेंगे धन्यवाद